का स्वागत है दोस्तों। आज की क्लास भी बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। देखिए, आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप नेट जेआरएफ की तैयारी कर रहे हो या प्री पीएचडी की तैयारी कर रहे हो, असिस्टेंट प्रोफेसर या टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर रहे हो, एक ना एक प्रश्न आज की क्लास से जरूर पूछा जाएगा। तमाम परीक्षाओं में कुछ एक प्रश्न ऐसे होते हैं जब पूछा जाता है कि कौन से समाजशास्त्री ने कौन सी पुस्तक लिखी थी। देखिए, जब इस प्रकार के प्रश्न आते हैं तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में सूची फर्स्ट डाल दी जाती है और राइट साइड में सूची सेकंड डाल दी जाती है। और इधर यहाँ पर कुछ एक समाजशास्त्री होते हैं लेफ्ट साइड में और राइट साइड में किताबों का नाम होता है, तो हमें मिलान करना होता है। ठीक है, तो आज की क्लास में मतलब ऐसी दो क्लास बनेगी जिनमें हम भारतीय समाजशास्त्री और उनकी प्रमुख किताबों के बारे में जिक्र करेंगे। एक साथियों, मैं क्लास प्रारंभ करूं उससे पहले बहुत सारे विद्यार्थियों की ये शिकायत रहती है कि सर आप जो भी वीडियो डालते हो या तो उसकी सूचना एक दिन बाद में मिलती है या दो दिन बाद में मिलती है, या कभी मिलती ही नहीं है। तो भाई साहब, इसमें मेरी गलती नहीं है। जब मैं यहाँ पर अपने यूट्यूब स्टूडियो में जाकर देखता हूं तो लगभग सत्तर परसेंट स्टूडेंट तो ऐसे हैं जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है और तीस परसेंट स्टूडेंट ऐसे हैं जो बिना चैनल सब्सक्राइब किए वीडियो देखते हैं। तो यहाँ पर तुरंत अपडेट पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लो, इसमें कोई पैसा नहीं लगता है। भाई इतना भी क्या एटीट्यूड रखना यार कि चैनल सब्सक्राइब कर देंगे तो मुझे लाखों करोड़ों का फायदा हो जाएगा। मैं पहले भी कह चुका कि मैं चैनल से एक भी पैसा नहीं कमाता, मैं यहाँ पर कोई एड वैड ही नहीं लगाता हूँ। तो सब्सक्राइब करने में क्या दिक्कत है? जो मैं मेहनत कर रहा हूँ यार, कम से कम किसी को तो काम आए, इसीलिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सबसे पहले हम चर्चा करते हैं डॉक्टर राधा कमल मुखर्जी के बारे में। देखिए, इनकी तीन किताबें हैं, सोशल स्ट्रक्चर ऑफ वैल्यूज, यह भी परीक्षाओं में पूछा गया था, ठीक है। जिसके बाद में इनकी जो दूसरी किताब है उसका नाम है डायनेमिक्स ऑफ मॉरल्स, जिसके बाद में तीसरी किताब है उसका नाम है इंटरकास्ट टेंशन, ठीक है। जिसके बाद में दूसरे नंबर पर हम चर्चा करते हैं जीएस घुरिये साहब की। जीएस घुरिये साहब ने भी यहाँ पर तीन इनकी महत्वपूर्ण किताबें हैं। वैसे तो जीएस घुरिये साहब को भारतीय समाजशास्त्र का पिता कहा जाता है, और ये बात भी मैं आपको बहुत बार बता चुका कि उन्नीस सौ चौबीस में बंबई विश्वविद्यालय में जब नया विभाग बना था तो साथियों इन्हें एचओडी बना दिया गया था। हालांकि विभाग तो उन्नीस सौ उन्नीस में ही बन गया था, लेकिन उन्नीस सौ उन्नीस में एचओडी पैट्रिक गिडेंस था और पैट्रिक गिडेंस की जगह उन्नीस सौ चौबीस में जीएस घुरिये साहब को यहाँ पर एचओडी बनाया। तो भारत में समाजशास्त्र का पिता तो पैट्रिक गिडेंस हो गया और भारतीय समाजशास्त्र का पिता जीएस घुरिये हो गया।
इनकी भी देखिए यहाँ पर तीन किताबें, कास्ट क्लास एंड ऑक्यूपेशन पूछा गया है, caste and race in India पूछा गया है, द शेड्यूल्ड ट्राइब्स पूछा गया है, जिसके बाद में इनकी दूसरी किताब और है social tension in India, the Mahadev Collins और द साधुज। मतलब इन्होंने 15-20 किताबों का जिक्र किया है, लेकिन मेन मेन किताबें मैंने यहाँ पर सेलेक्ट की है। जिसके बाद में तीसरे नंबर पर नाम आता है डॉक्टर मजूमदार एवं मदान का। देखिए इनकी जो पहली किताब है उसका नाम है an introduction to sociology anthropology. ये दोनों ने मिलकर लिखी है। जैसे हम मेकाइवर एवं पेज कहते हैं, मजूमदार एवं मदान कहते हैं, गिलिन एवं गिलिन कहते हैं, उसी तरीके से इनका भी जोड़ा साथ साथ चलता है। तो ऊपर की किताब तो दोनों ने लिखी है, और ये जो नीचे की किताब है ना, races and culture of India, ये इकलौते मजूमदार एवं मदान के द्वारा लिखी गई थी। और जो कश्मीरी पंडितों पर अध्ययन किया था, ध्यान रखना ये प्रश्न भी आपने बहुत बार पढ़ा होगा साथियों, कश्मीरी पंडितों पर अध्ययन किया था मिस्टर टी एन मदान साहब ने। क्लियर। जिसके बाद में भारत के महान विचारक डॉक्टर एम एन श्रीनिवास साहब की चर्चा करते हैं। देखिए एम एन श्रीनिवास साहब की जो पहली किताब है religion and society among the Coorg of South India, ये तो आपको पता होगा कि साथियों इन्होंने कुर्ग जनजाति का अध्ययन किया था और इन्होंने जिस गांव का अध्ययन किया उसे हम रामपुर नाम से जानते हैं। और ये जो गांव का नाम था इस पर किताब भी लिखी गई थी, द रिमेम्बर्ड विलेज. तो साथियों ये वास्तविक नाम नहीं था, वास्तविक गांव था कोडाग हल्ली। ठीक है, गांव का जो वास्तविक नाम था उसे हम कोडाग हल्ली के नाम से जानते हैं। जिसके बाद में इनकी दूसरी किताब है social change in modern India. देखिए इन्होंने पश्चिमीकरण की अवधारणा भी दी थी, संस्कृतिकरण की अवधारणा भी दी थी, ब्राह्मणीकरण की अवधारणा भी दी थी। जिसके बाद में अगली किताब निकल कर आती है इंडियाज विलेजेज, और चौथे नंबर पर इनकी किताब आती है caste in modern India and other essays. तो आपको क्या करना है, एक कागज तैयार करना है, ठीक है, कागज तैयार करके बढ़िया बढ़िया राइटिंग में इनको उतार लेना, और जहां भी आपका ज़्यादा से ज़्यादा समय निकलता है, काफ़ी सारी फीमेल ज़्यादातर रसोई में रहती है, रसोई घर में चिपका देना, जहाँ पढ़ते हो वहाँ चिपका देना, जहाँ सोने का और खाने का आपका स्थान होता है वहाँ पर भी चिपका देना। रोजाना की एक भी याद करोगे तो एक आध महीने में ये सारी याद हो जाएंगी। जिसके बाद मैं आगे प्रस्थान करता हूँ। और फिर साथियों अगला जो विचारक निकल कर आता है उसका नाम है मिस्टर के एम कपाड़िया। के एम कपाड़िया की पहली पुस्तक है marriage and family in India, यानी भारत में विवाह और परिवार। जिसके बाद में दूसरी किताब है इनकी हिंदू किनशिप, यानी हिंदू नातेदारी। देखिए इंपॉर्टेंट किताबें जो विभिन्न परीक्षाओं में पूछी गई है उनको ही मैं समाहित कर रहा हूं, अदरवाइज जो दूसरी किताब है उनको मैंने इग्नोर कर दिया है। जिसके बाद में अगले जो विचारक निकल कर आते हैं उनका नाम है एस सी दुबे।
मिस्टर श्यामचरण दुबे, जिनकी पहली किताब है इंडियन विलेज, दूसरी किताब है मैन एंड कल्चर, तीसरे नंबर पर द कमार जनजाति पर इन्होंने अध्ययन किया था और इस पर पुस्तक भी लिखी थी इन्होंने, है ना। इनकी चौथी किताब है इंडियन चेंजिंग विलेजेस, ठीक है। जिसके बाद में अगले थिंकर निकल कर आते हैं mister A R Desai, Akshay Ramanlal Desai, ठीक है। इनकी पहली पुस्तक है rural sociology in India, Bharat में ग्रामीण भारत। अगली किताब निकल कर आती है रूरल इंडिया इन ट्रांजिशन, जिसके बाद में तीसरे नंबर की जो किताब है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है, social background of Indian nationalism, ये राजस्थान असिस्टेंट प्रोफेसर में भी पूछी गई थी। जिसके बाद में अगले महान विचारक धुर्जटी प्रसाद मुखर्जी, जिनकी डाइवर्सिटी ये पुस्तक है, ये प्रश्न भी आया था असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा में। अगर किसी ने जो लास्ट ईयर अक्टूबर 2021 में परीक्षा दी होगी तो उसको अच्छे से पता होगा। साथियों मैं तो यूं कहता हूं कि मैंने जो पिछली बार पीजीटी की क्लासेस दी थी, तो पीजीटी की क्लासेज में 90% से ज्यादा प्रश्न हमारी ऑनलाइन क्लासेस से पूछे गए थे। उसका प्रूफ मैंने इस चैनल की प्लेलिस्ट पे भी डाल रखा है, आप चाहो तो देख सकते हो। और उन्हीं के साथ साथ जो असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा हुई थी उसमें भी लगभग 80% प्रश्न हमारे नोट से पूछे गए थे। मतलब जो जो टॉपिक्स मैंने कवर करा दिए, अब टॉपिक्स ही नहीं करवाए हैं तो उनसे कहाँ प्रश्न आएंगे, ठीक है। तो पहले नंबर पर धुर्जटी प्रसाद मुखर्जी की किताब है डाइवर्सिटीज, दूसरे नंबर की इनकी किताब है मॉडर्न इंडियन कल्चर, और तीसरे नंबर पर इनकी किताब है बेसिक कंसेप्ट इन sociology. फिर आगे बढ़ते हैं हम, और साथियों फिर अगले व्यक्ति आ जाते हैं मिस्टर पी एस प्रभु साहब, है ना, हिंदू सोशल ऑर्गेनाइजेशन, इनके द्वारा पुस्तक लिखी गई थी। फिर मैडम आ जाती है Shrimati Irawati Karve, kinship organisation in India, Bharat में नातेदारी संगठन। देखिए मैं आपको बता दूं, ये भारत में समाजशास्त्र की जननी मानी जाती है। अगर पूछा जाए कि भारत में समाजशास्त्र की जननी कौन है, तो भाई साहब इरावती कर्वे मैडम है, ठीक है। और भारत में समाजशास्त्र का पिता कौन है, या भारतीय समाजशास्त्र का पिता जी एस घुरिये साहब है। जिसके बाद में साथियों अगले व्यक्ति आते हैं डॉक्टर बी आर चौहान, जिन्होंने समदड़ी राजस्थान, समदड़ी उदयपुर में है जगह जहां इन्होंने अध्ययन किया था। तो इनकी लड़की भी आज एक बहुत बड़ी प्रोफेसर है। तो साथियों इनके द्वारा भी दो पुस्तक लिखी गई थी। फर्स्ट नंबर पर ये राजस्थान विलेज, जिसके बाद में दूसरे नंबर पर रूरल स्टडीज। फिर अगले व्यक्ति निकल कर आते हैं मिस्टर योगेंद्र सिंह जी, जिनकी महान किताब बहुत बार पूछी है, modern modernisation of Indian traditional, जिसके बाद में इमेजेज ऑफ मैन, एक मनुष्य की क्या इमेज होती है। और यह पुस्तक साथियों नेट की परीक्षा में पूछी गई थी। ये तो तब भी पूछी गई थी जब मेरा पहली बार नेट हुआ था ना, पॉलिटिक्स इन इंडिया, ये मैडम रजनी कोठारी जी के द्वारा लिखी गई है। जिसके बाद में हम आंद्रे बेते साहब की चर्चा करते हैं तो इनकी किताब है six essays in comparative sociology. जिसके बाद में इनकी अगली किताब है कास्ट ओल्ड एंड न्यू। साथियों, जिसके बाद में अगले व्यक्ति या अगले विचारक निकल कर आते हैं जिनका नाम है डॉक्टर एल पी विद्यार्थी, जिनकी पुस्तक का नाम है ट्राइबल एथनोग्राफी इन इंडिया। ठीक है, फिर अगले व्यक्ति मिस्टर के एल शर्मा। ठीक है, के एल शर्मा जी हमारे राजस्थान विश्वविद्यालय के कुलपति रहे हैं और हमारा सौभाग्य है कि के एल शर्मा जी जैसे व्यक्तियों का सानिध्य विश्वविद्यालय को प्राप्त हुआ। इन्होंने साथियों ट्राइबल पर बहुत कुछ अध्ययन किया है। इनकी जो पहली किताब है उसका नाम है एसेज ऑन सोशल स्ट्रेटिफिकेशन। इनकी जो दूसरी किताब है झारखंड मूवमेंट इन इंडिया और इनकी तीसरी किताब है caste and class in India. जिसके बाद में आगे हम प्रस्थान करते हैं और यहाँ पर अगले व्यक्ति निकल कर आ जाते हैं मिस्टर एन के बॉस। एन के बॉस की किताब है ट्राइबल लाइफ इन इंडिया, जिसके बाद में इनकी दूसरी किताब है the structure of Hindu society. जिसके बाद में के एस सिंह आ जाते हैं, कुमार सुरेश सिंह, जिनका जो प्रश्न है ना राजस्थान लोक सेवा आयोग असिस्टेंट प्रोफेसर में भी पूछा गया था। तो इनकी किताब है ट्राइबल सिचुएशन इन इंडिया। और जिसके बाद में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा हरिजन इलिट इनकी पुस्तक लिखी गई थी। ए एस अल्टेकर इनकी पुस्तक है the position of women in Hindu civilisation. जिसके बाद में professor M S A Rao social movement in India. V K Ramanuj की किताब है the Indian family in transition और के टी मर्चेंट साहब की किताब है changing new on marriage and family. लगभग 50 किताबों का जिक्र मैं यहाँ पर कर चुका हूँ। देखिए यहाँ पर दस, दस एक किताब इसमें हो गई, दस पंद्रह किताब इस पेज में हो गई, जिसके बाद में दस पंद्रह किताबें इस पेज पे हो गई और लगभग दस पंद्रह किताबें इस पेज पे हो गई। छोटा छोटा पढ़ो। मैं तो यूं कहता हूं कि अगर आपने कंटिन्यूटी बनाए रखी और थोड़ा थोड़ा भी पढ़ाना तब भी बेड़ा पार हो जाएगा। लेकिन हमारी एक आदत है, हमारी क्या मेरी भी ऐसी आदत हुआ करती थी कि साहब बाजार गए, मोटी मोटी किताबें लेकर आ गए, जोश जोश में साहब किताब को बढ़िया एक दिन पढ़ा आराम से चार घंटे, फिर दूसरे दिन तीन घंटे, फिर तीसरे दिन दो घंटे, चौथे दिन एक घंटे, पांचवें दिन ना किताब का पता है ना हमारा पता है। तो कंटिन्यूटी, निरंतरता बहुत जरूरी है। अब मैं आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पे क्लासेस देता हूँ, फिर पीजीटी की पेड क्लासेस देता हूँ, जिसके बाद मैं नोट्स वगैरह तैयार करता हूँ, तो मैं भी अपडेट रहता हूँ। तो फिर मुझे भी ऐसा लगता है कि हाँ मेरी भी तैयारी अच्छी दिशा में जा रही है। तो इसका प्रमुख कारण है निरंतरता। निरंतरता होना बहुत जरूरी है।
और दूसरा, इसका जो पीडीएफ है ना, वो टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। चाहो तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन पीडीएफ की ज़्यादा डिमांड मत किया करो। मैं यूँ कहता हूँ कि पीडीएफ की बजाय आप खुद के हाथों से लिखते हो ना, तो आत्मविश्वास बढ़ता है, देखने में सुंदरता मिलेगी और ऐसा लगेगा कि हाँ ये मेरे बनाए हुए नोट्स हैं, और याद करने में भी सहूलियत होगी। मैंने जीवन में कभी किसी के हैंड रिटन नोट्सों का प्रयोग नहीं किया है, ना मैंने किसी के प्रिंटेड नोट्सों का प्रयोग किया है। मैं अपनी लैंग्वेज में, अपनी भाषा में नोट्स तैयार करता हूँ। ये तो क्या आप लोगों को क्लासेस देनी होती है, इसीलिए मुझे ये टाइपिंग वाला करना पड़ता है सिस्टम। बाकी तो मेरे हैंड रिटन नोट्स ही ज़्यादातर होते हैं, वो हैंड रिटन ही होते हैं। तो इसलिए आप खुद भी हैंड रिटन नोट्स बनाए रखें। जिन भाई साहब ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करो, फिर बाद में कहते फिरते हो कि हमारे पास वीडियो नहीं आता है। बाकी मेरी शुभकामनाएं आपके साथ, माँ शारदा आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी करे। Thank you.